Welcome back guys, आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि मिसोप्रोस्टोल टैबलेट के क्या क्या यूजेस होते हैं, कौन कौन सी कंडीशन में इन टैबलेट्स को यूज़ किया जाता है। पिछली वीडियोस में मैंने बताया था कि जो मिसोप्रोस्टोल टैबलेट है वो यूट्रस में कॉन्ट्रैक्शंस पैदा करती हैं, सिकुड़न पैदा करती हैं। तो काफ़ी सारे व्यूवर्स ने मुझसे पूछा कि क्या सर इन टैबलेट्स का यूज़ करके हम लोग लेबर पेन को स्टार्ट करवा सकते हैं ताकि बच्चा जो है वो यूट्रस से एक्सपेल आउट हो जाए, तो वो भी डिस्कस करेंगे। कई व्यूवर्स ने मुझसे पूछा कि क्या इन टैबलेट्स का यूज़ इनकम्प्लीट अबॉर्शन को कंप्लीट कराने में किया जा सकता है, वो भी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में हम लोग ब्रीफली डिस्कस करेंगे कि मिसोप्रोस्टोल टैबलेट्स की क्या डोज होती है, क्या रूट होती है, किस टाइमिंग पर आप इन टैबलेट्स को यूज़ कर सकते हो, कौन कौन सी कंडीशन होती है, सब कुछ इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। मैं आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर और बिना किसी डिले के आज की ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो वही सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूं कि जो मिसोप्रोस्टोल टैबलेट है इसके काफ़ी सारे ब्रांड इंडिया में अवेलेबल हैं, जैसे कि परेस्टाकाइंड, मिसोप्रोस्ट, साइटोलॉग, ये इसके कुछ फेमस ब्रांड हैं। बात करें इसके काम करने की, मोड ऑफ एक्शन की, तो ये यूट्रस में कॉन्ट्रैक्शंस पैदा करती हैं। नंबर टू, ये जो सर्विक्स है, बच्चेदानी का मुंह है, उसको ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट कर देती हैं। नंबर तीन, ये बच्चेदानी के मुंह को खोलना स्टार्ट करती हैं। उससे होता ये है कि जब ये यूट्रस में कॉन्ट्रैक्शंस पैदा करती हैं तो जो भी प्रेगनेंसी के प्रोडक्ट्स होती हैं या ब्लड क्लोट होता है वो यूट्रस से एक्सपेल आउट हो जाता है। बात करें इसके यूजेस की तो बहुत सारी कंडीशन में इन टैबलेट्स का यूज़ होता है। फर्स्टली इन टैबलेट्स का यूज़ अनवांटेड प्रेगनेंसी को ख़त्म करने के लिए होता है और ये कॉम्बिनेशन में यूज़ होता है। जो पहली गोली होती है वो मिफेप्रिस्टोन की आपको लेनी होती है और उसके साथ में फिर आपको मिसोप्रोस्टोल लेनी होती है। साथ ही इन टैबलेट्स का यूज़ पोस्टपार्टम हेमरेज में होता है, जब आपकी नॉर्मल डिलीवरी होती है और अगर आपको ब्लीडिंग नहीं रुक रही है तो ऐसी कंडीशन में भी आपको मिसोप्रोस्टोल टैबलेट दी जाती है। तीसरी कंडीशन होती है कि अगर आपको लेबर पेन स्टार्ट नहीं हुआ, हुआ है तो आपको फिर मिसोप्रोस्टोल की कम डोज देके लेबर पेन स्टार्ट किया जा सकता है। अगली कंडीशन होती है इनकम्प्लीट अबॉर्शन को कंप्लीट कराने में इन टैबलेट्स का यूज़ होता है, या फिर अगर किसी को नेचुरली मिसकैरेज हो जाता है और ब्लीडिंग काफ़ी टाइम तक रहती है, या फिर हम लोग चाहते हैं कि जो आपका अबॉर्शन है वो जल्दी कंप्लीट हो जाए, तब इन टैबलेट्स का यूज़ किया जाता है। साथ ही कुछ ऐसी मेडिसिन होती है जिससे आपको इंटरनल अल्सर होने के चांसेस रहते हैं, जैसे एस्प्रिन, तो उसके रिस्क को ख़त्म करने के लिए या कम करने के लिए इन टैबलेट्स का यूज़ होता है। आगे हम लोग बात करते हैं कि इसके क्या-क्या डोजेज होती हैं, क्या टाइमिंग होती है, क्या रूट रहती है। देखिए, अगर आपको अनवांटेड प्रेगनेंसी है तो आपको साथ में मिफेप्रिस्टोन लेना ज़रूरी होता है, जो कि पाँच टैबलेट की किट आती है। फर्स्ट टैबलेट बड़ी गोली जो मिफेप्रिस्टोन की है वो आपको स्ट्रेट लेनी होती है। 48 आवर का गैप रख के आपको दो टैबलेट मिसोप्रोस्टोल की लेनी होती है।
अगर आप ओरली ले रहे हो तो, ठीक है। ओरली में कैसे लेना है इन टैबलेट्स को? मिसोप्रोस्टोल आपको गालों के बीच में रखनी होती है जो कि बक्कल कैविटी होती है, या फिर आप जीभ के नीचे रख सकते हो जिसे सबलिंगुअल कैविटी बोलते हैं। गालों के बीच रखने से आपको नोजिया वॉमिटिंग होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा कम हो जाते हैं, लेकिन अगर आप जीभ के नीचे रखकर इन टैबलेट्स को लेते हो मिसोप्रोस्टोल को, तो फिर आपको नोजिया वॉमिटिंग हो सकता है। तीसरा मेथड होता है वजाइनली लेने का। अगर आप वजाइनली ले रहे हो तो आपको एक साथ चार टैबलेट्स मिसोप्रोस्टोल की लेनी होती है। जब आप इन टैबलेट्स को लेते हो तो 30 मिनट से 4 घंटे के अराउंड आपको ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है। अगली जो कंडीशन होती है वो है इनकम्प्लीट अबॉर्शन। इस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि इनकम्प्लीट अबॉर्शन के कौन-कौन से साइन और सिम्टम होते हैं। तो अगर आप शुरुआती टाइम में 5 से 7 दिन में अगर आप कैच कर लेते हो कि आपको जो अबॉर्शन है वो सही डायरेक्शन में नहीं जा रहा और ये आगे जाकर इनकम्प्लीट हो जाएगा, तो आप मिसोप्रोस्टोल टैबलेट को रिपीट कर सकते हो। कैसे रिपीट करनी है, क्या डोज है, वो मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है। अगली कंडीशन होती है कि आप इन टैबलेट्स का यूज़ करके कैसे आर्टिफिशियल लेबर पेन स्टार्ट कर सकते हो। तो देखिए, जो भी आपको डॉक्टर ने ईडीडी दी है उस डेट पर आप मिसोप्रोस्टोल की लो डोज वो आपको लेनी होती है, उससे आपको जो है आर्टिफिशियल लेबर पेन स्टार्ट हो जाता है। फिर अगली जो कंडीशन होती है वो है नेचुरली मिसकैरेज होना, जिसमें आपको पहली बड़ी गोली जो मिफेप्रिस्टोन की होती है वो लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ मिसोप्रोस्टोल टैबलेट लेनी होती है। एक बात का हमेशा ध्यान रखना कि अगर आपको वजाइनली ब्लीडिंग हो रही है तो आप वजाइनली इन टैबलेट्स को यूज़ मत करना। ये बात करें गाइज इन टैबलेट्स के साइड इफ़ेक्ट्स की, तो इन टैबलेट्स के जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं उसमें आपको फीवर आना, लूज मोशन होना, क्रैम्पिंग होना, हैवी ब्लीडिंग होना, वजाइनली इन्फेक्शन, आपको वजाइनली सिक्रेशन काफ़ी टाइम तक रह सकता है, पस फॉर्मिंग डिस्चार्ज होना, वजाइनली स्मेल आना। कभी ऐसा भी होता है कि हैवी ब्लीडिंग के चलते आप शॉक में चले जाते हो। ऐसा यूजली तब होता है जब पेशेंट का जो हीमोग्लोबिन लेवल है वो कम हो जाता है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। यहाँ तक सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए stay healthy, stay fit. Thanks for watching this video.